नमस्कार दोस्तों, आज बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। अगर आप PTET दो साल का कर रहे हैं या फिर चार वर्षीय PTET कर रहे हैं, यानी कि बीएड कोर्स अगर आप दो वर्षीय कर रहे हैं या चार वर्षीय, साथ ही अगर आप bstc कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाला है, क्योंकि bstc का भी बात करें और दोस्तों PTET यानी कि बीएड वालों की भी किस तरीके से Counseling होगी, कैसे आप Counseling करवाएंगे, Counseling के समय आपको क्या-क्या दस्तावेजों की आवश्यकता होगी, साथ ही जब आपकी आपको college allotment हो जाती है तो आप क्या-क्या दस्तावेज लेकर जाएंगे अपने कॉलेज में अपना जो है रजिस्ट्रेशन कराने के लिए। साथ ही दोस्तों आप किस तरीके से कॉलेजों का चुनाव करेंगे ताकि आपको मनपसंद कॉलेज आपको मिल सके, पहली ही लिस्ट में आपका नाम जो है आ सके, किस तरीके से upward movement करा पाएंगे, क्योंकि बहुत से अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनको upward movement का नहीं पता है, तो इसके बारे में भी ये विस्तार से बात करने वाले हैं। साथ ही किस तरीके से आप जो है अपनी चालान की फ़ीस और कॉलेज की फ़ीस जमा कराएंगे, कितनी कितनी फ़ीस रहेगी, साथ ही कैसे आप कॉलेजों का चुनाव करेंगे ताकि आपको नज़दीक पहले ही चॉइस में आपको पहले ही लिस्ट में आपको college allotment हो जाए। इन सभी टॉपिकों के ऊपर बात करने वाले हैं। हालांकि वीडियो ज़रूर थोड़ा सा लंबा हो सकता है, अगर आप बिल्कुल वाकई में इन सभी टॉपिकों में से किसी भी टॉपिक के बारे में अगर आपको जानकारी चाहिए तो वीडियो में शुरू से लेकर आखिर तक बने रहिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं PTET यानी कि बीएड वालों की Counseling कैसे करवानी है, कब से कब तक इसकी Counseling शुरू होगी। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करें तो आपको बता दें बीएड वालों की जो Counseling है वो शुरू हो चुकी है। सात अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस से सोलह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस तक Counseling हो रही है। यानी कि दोस्तों आप देख सकते हैं, हम बात करें लगभग तकरीबन कम से कम दस दिन जो है इसकी Counseling चलो चालू रहेगी, यानी कि दस दिन तक आप Counseling करा सकते हैं। Counseling के अंतर्गत आपको क्या करवाना है, Counseling के अंतर्गत आपका चालान जो है पाँच हज़ार रुपये का आपका चालान जो है जमा किया जाएगा, यानी कि पाँच हज़ार रुपये का आपका चालान कटेगा। Counseling आप कहाँ से करा सकते हैं? Counseling आप अपने नज़दीकी किसी भी ऑनलाइन शॉप पर, यानी कि ई मित्र हो या हम बात करें कोई भी ऑनलाइन शॉपिंग Rajasthan में ई मित्र चलता है तो आप ई मित्र पर Counseling करा सकते हैं। ऑनलाइन शॉप के ऊपर जाकर वहाँ पे आपको पाँच हज़ार रुपये आपको फीस का चालान लगेगा और कुछ फॉर्म चार्ज आपसे लिया जाएगा। उसके बाद आप जो है किस तरीके से चॉइस फिलिंग यानी कि कॉलेज फिल कब से कब तक कर सकेंगे, तो दोस्तों दस अक्टूबर से लेके और सत्रह अक्टूबर तक आप कॉलेजों का चुनाव कर सकते हैं, कॉलेज आप फिलअप कर सकते हैं। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी हम इस वीडियो में इसी टाइम बताने वाले हैं, तो आप वीडियो में ध्यान से सुनिएगा। तो आपको बता दें कॉलेजों का चुनाव आप किस तरीके से करेंगे। सबसे पहले अगर ये कॉलेजों का चुनाव जो है ये डिपेंड करता है कि आपके कितने नंबर आ रहे हैं आपके जितने नंबर आ रहे हैं उसी आधार पे आप जो है कॉलेजों का चुनाव करेंगे। दोस्तों अगर आपके नंबर बहुत ही कम आ रहे हैं, यानी कि लगभग 200 से 250 के मध्य आ रहे हैं, चाहे आप किसी भी कैटेगरी में हो, अगर आप 200 से 250 के मध्य अगर आपके नंबर आ रहे हैं तो आपको फर्स्ट लिस्ट में कॉलेज मिलने के लगभग 99% चांस ऐसे हैं कि आपको कॉलेज नहीं मिलेगी फर्स्ट लिस्ट में। इस कंडीशन में आपको क्या करना है, अगर आपको फर्स्ट लिस्ट में कॉलेज लेना है और अगर आप बीएड करने के इच्छुक हैं, आपको बीएड करनी ही है, तो आप क्या करेंगे, आप जो है एक, दो या दस, बीस इतनी कॉलेजों का चुनाव नहीं करेंगे, आपको सिर्फ ऑल Rajasthan क्लिक करना है। ऑल Rajasthan क्लिक करने का मतलब ये है कि आपको Rajasthan में कहीं पर भी अगर कॉलेज खाली है, यानी कि बीएड की सीट खाली है, तो आपको वहां पे उस कॉलेज में जाकर आपको बीएड करनी होगी। हालांकि ये कहीं पर भी आ सकता है पूरे Rajasthan में, तो ये काफ़ी दूर आप बीएड करने के लिए जा सकते हैं। अगर आपके बिल्कुल कम नंबर आ रहे हैं तो आप ये ऑप्शन जो है मैं प्रेफर करूंगा कि सबसे लास्ट में आप ये ऑफर चुनें, क्योंकि लगभग दो से तीन लिस्टें निकलती हैं, तो हो सकता है आप तीसरी लिस्ट में या दूसरी लिस्ट में आप जो है इसका चुनाव कीजिएगा। पहली लिस्ट में कोई भी अभ्यर्थी जो है इसका चुनाव नहीं करेंगे, क्योंकि ऑल कॉलेज ऑल Rajasthan का मतलब आपको काफ़ी दूर कॉलेज मिल सकती है, पहले ही मैं आपको बता रहा हूँ। उसके बाद आपके लगभग 250 से लेके और 300 के बीच में नंबर हैं, तो आपको क्या करना है, तो दोस्तों सबसे पहले आपको जो है लगभग आपके आसपास यानी कि एक दो डिस्ट्रिक्ट में आपको लगभग एक से पंद्रह कॉलेज या बीस कॉलेज भी भर सकते हैं। एक से पंद्रह कॉलेज आप भरकर देखिएगा, अगर आपके दो सौ सत्तर अस्सी आ रहे हैं और अगर आपके दो सौ पचास साठ आ रहे हैं तो आप बीस कॉलेजों का चुनाव कर सकते हैं। अब दोस्तों कॉलेज किस तरीके से भरेंगे, तो आप आपके नज़दीकी जितने भी बीएड कॉलेज हैं आपको उनको प्राथमिकता देनी है। सबसे पहले क्या करते हैं, जो सबसे नज़दीक कॉलेज होती है उसका चुनाव करते हैं, उसके बाद उसके दूर वाली का, उसके बाद उससे दूर वाली का। लेकिन आपको ऐसे नहीं करना है, मैं एक्सपीरियंस के आधार पे आपको बता रहा हूँ। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अगर आपके नंबर कम आ रहे हैं, जैसे 260 आ रहे हैं, तो आपको पहली चॉइस नहीं मिलेगी, ना ही दूसरी चॉइस, ना ही तीसरी, लगभग पांच चॉइस तक आपको नहीं मिलेंगी। तो इस कंडीशन में आपको क्या करना है, आपको पहली चॉइस में आपको दूर वाली कॉलेज भरनी है, दूसरी चॉइस में आपको जो है उससे थोड़ी नज़दीक वाली, और इस तरीके से लगभग आपको बीच में यानी कि पाँच छः चार पाँच छः के अंतर्गत आपको जो है नज़दीक वाली जो कॉलेजें होती हैं, दो तीन ज़रूर होती हैं, वो कॉलेजें आपको लगभग चार पाँच छः नंबर पर भरनी है, ताकि आपको जो है लगभग अधिकांश बच्चों को जो है चौथी पांचवी चॉइस मिलती है। जिनके कम नंबर आते हैं तो उनको इस तरीके से इस शेड्यूल में उनको कॉलेजों का चुनाव करना है। अब मैं बता दूं, जिन अभ्यर्थियों के लगभग 300 से प्लस नंबर आ रहे हैं उन अभ्यर्थियों को पहले ही लिस्ट में college allotment हो जाएंगी।
हालांकि जनरल कैटेगरी की और साइंस स्टूडेंट की हम नहीं कह सकते, लेकिन अधिकांश आर्ट वाले अभ्यर्थियों को 300 प्लस पर कॉलेज मिल जाएगी पहली चॉइस में। उनको क्या करना है, 1 से 5 तक अपने नज़दीकी जो कॉलेजें हैं उनका चुनाव करना है और मैक्सिमम कॉलेज जो है आप 10 कॉलेज ही भरेंगे, उससे ज़्यादा आपको नहीं भरनी है। 10 कॉलेज अपने आसपास की नज़दीक के 10 कॉलेज भरेंगे। 1 से 5 तक आपकी जो नज़दीक कॉलेज है उनको आपको प्रायोरिटी देनी है, उनको पहले आपको भरना है। अब दोस्तों साइंस वालों के बहुत ही ज़्यादा कट ऑफ जाती है, उसका मतलब क्या है तो मैंने आपको पहले ही बताया था, एक कॉलेज में लगभग 100 सीटें होती है, जिसमें से 70 सीटें जो है आर्ट्स की होती है और 30 सीटें जो है, 30 सीट वो मैथ और साइंस वालों की होती है। तो ये अनुपात जो है आप देख सकते हैं 100 में से 7-3 का अनुपात होता है। तो इस तरीके से जो है 100 में से 70 30 का, सॉरी 10 में से आप 7-3 का अनुपात समझ सकते हैं। तो इस तरीके से 10 में से 3 अभ्यर्थियों को साइंस वालों को कॉलेज मिलेगी, तो 7 अभ्यर्थियों को बीएड आर्ट वालों को कॉलेज मिलेगी। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, आपको भी जो पहले वाला परफॉर्मा मैंने बताया था, अगर आपके बहुत ही कम नंबर आ रहे हैं तो आप ऑल Rajasthan करेंगे। अगर आपके उससे कम नंबर आ रहे हैं तो लगभग आप 20 से 25 कॉलेजों का चुनाव करेंगे, और अगर आपके उससे कम आ रहे हैं, उससे ज़्यादा आ रहे हैं सॉरी, तो आपको लगभग 15 कॉलेज हैं, और आपके अगर 350 प्लस नंबर आ रहे हैं तो आपको 1 से 10 कॉलेजें भरनी है और वही तरीका अपनाना है। 1 से 5 तक आप अपने नज़दीकी कॉलेज भरेंगे। आशा करता हूं कि कॉलेजों का सिस्टम आपके समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई भी कंफ्यूजन हो, कोई भी डाउट हो तो आप बेझिझक कमेंट करके पूछ सकते हैं, और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके जितने भी कमेंट आएंगे, जितने भी डाउट रहेंगे, उन सभी डाउटों को क्लियर करने वाला हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, अब मैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ हम बढ़ते हैं कि आपको अलॉट आफ्टर फर्स्ट Counseling, यानी कि जब आपको college allotment हो जाती है, लगभग आपको कॉलेज जो है लगभग 20 अक्टूबर के आसपास, यानी कि 15 या 20 अक्टूबर के समथिंग आपको कॉलेज मिल जाएंगी, यानी कि फर्स्ट लिस्ट जो है आ जाएगी। अब दोस्तों आपको कहीं पर भी जाने की जरूरत नहीं होगी। जैसे आपको college allotment होगी, आपके मोबाइल नंबर पर एक एसएमएस आएगा और एसएमएस में आपको बताया जाएगा कि आपको ये कॉलेज अलॉट हुई है। अगर एसएमएस नहीं आता है तो आपको नहीं कॉलेज अलॉट हुई है। फिर भी अगर आपके मन में कोई डाउट हो तो आप चेक कर सकते हैं। चेक करने का सिस्टम जो है, परफॉर्मा जो है, प्रोसेस जो है, प्रक्रिया जो है वो हम आपको हमारे इसी यूट्यूब चैनल पर बताएंगे। इसके लिए आप वीडियो के नीचे दिए गए रेड सब्सक्राइब के बटन को दबा के चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, पास में बेल घंटे के निशान को दबा के और नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें, ताकि जैसे वीडियो अपलोड करें आप नोटिफिकेशन के माध्यम से वो जानकारी देख पाएँ। और दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को अभी लाइक और शेयर कर दें ताकि हर स्टूडेंट तक ये जानकारी पहुंच सके। तो दोस्तों लगभग 20 तारीख के समथिंग आपको college allotment हो जाएगी। उसके बाद आपको अपनी पहली Counseling करानी है। Counseling कराने के लिए आपको क्या-क्या दस्तावेज चाहिए होते हैं तो मैं आपको बता दूं, अगर आप 2 साल का बीएड कर रहे हैं तो आपको आपके पास आपके ग्रेजुएशन की मार्कशीट, अगर आप एस यानी कि S C S T O B C से हैं तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट, मूल निवास प्रमाण पत्र और दोस्तों आपकी फ़ोटो, और साथ ही जब आप Counseling कराएंगे यानी कि जब आपने कॉलेजों के लिए ये कॉलेजें भरी हैं तो आपने जो Counseling के समय जो आपका पाँच हज़ार रुपये का चालान है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये पाँच हज़ार रुपये का चालान आपको उस समय बहुत ही ज़रूरी होगी, ये स्लिप आपको लेके जानी होगी। उसके बाद आप जो है क्या-क्या करेंगे, आपको जो अलॉटमेंट लेटर वो आपको लेके जाना होगा, जो आपको कॉलेज मिली है वो आप उसका प्रिंट निकलवा के आपको लेके जाना होगा। साथ ही आपको एडमिशन फीस जो है लगभग बाईस हज़ार रुपये के समथिंग है, ये आपको आईसीआई बैंक द्वारा आपका चालान कटेगा। आईसीआई बैंक में जाकर आप ये बाईस हज़ार रुपये डिपॉजिट करेंगे, उसकी स्लिप आपको लेके जानी होगी। तो दोस्तों आपको लगभग बीस तारीख को जब आपको college allotment हो जाएगी उससे लेके और पच्चीस दिन तक यानी कि पच्चीस तारीख तक सॉरी पाँच दिन तक आप जो है फीस जमा करा सकते हैं। और आपको ये सभी दस्तावेज लेके उसी कॉलेज में जाने होंगे जिस कॉलेज जो कॉलेज आपको अलॉटमेंट हुई है, तो ये दस्तावेज आपको लेके जाने होंगे। आपको दसवीं बारहवीं की मार्कशीट भी आपको लेके जानी होगी। काफ़ी बार काफ़ी कॉलेजों में दसवीं बारहवीं की मार्कशीट ले लेते हैं, वरना ज़्यादातर जो है ग्रेजुएशन की मार्कशीट ही लेते हैं। अगर आप बारहवीं से हैं तो आपको ग्रेजुएशन की जगह आपको बारहवीं की मार्कशीट लेके जानी होगी, ओरिजिनल मार्कशीट आपको लेके जानी होगी। इन सभी की फोटोकॉपी आपसे ली जाएगी। तो दोस्तों इस तरीके से चालान की आपको जो है ओरिजिनल ली जाएगी। तो इस तरीके से आप जो है दो साल वाले और चार साल वाले आप जो है ये दस्तावेज करके आप Counseling करा सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करें सबसे कंफ्यूजन जो करने वाला है, काफ़ी यूट्यूब पर भी आपको ये वीडियो नहीं मिलेगा, reporting in college after first counselling ये आप करा सकते हैं बीस से लेके और छब्बीस अक्टूबर तक आप करा सकते हैं। उसके बाद upward movement क्या होता है, बहुत से अभ्यर्थियों के मन में एक सवाल होता है और बहुत से अभ्यर्थी नहीं जानते हैं। बहुत से यूट्यूब पर भी आपको लगभग ये वीडियो नहीं मिलेगा, लेकिन हम इस हर साल इसका वीडियो बनाते हैं कि upward movement का मतलब क्या होता है। जब आपको कॉलेज में Reporting करवाते हैं तो उसके बाद आप upward movement कैसे करवा सकते हैं। दोस्तों upward movement का मतलब होता है एक कदम ऊपर। तो दोस्तों इसका मतलब मैं आपको बता दूं, जब आपको कॉलेज मिल जाती है, जैसे आपको आपके दूसरे जगह यानी कि जो आपने कॉलेज भरी थी उससे, यानी कि हम बात करें लगभग आपने पांच कॉलेजें भरी एक से पांच तक, तो आपको लगभग चौथे नंबर की कॉलेज आपको मिली है। तो आप क्या कर सकते हैं उस कंडीशन में, आप एक, दो और तीन, इससे पहले की जो आपकी आपने तीन कॉलेजें भरी थी, इन तीन कॉलेजों में आप upward movement करा सकते हैं। अगर इनमें सीट खाली है तो आप तीन तक कॉलेज यानी कि पहली में भी आप एडमिशन ले सकते हैं, दूसरी में भी और तीसरी में भी। इसके लिए आपको upward movement करवाना होगा, यानी कि आपको फिर से ऑनलाइन फॉर्म भरना होगा। अगर इनमें सीट खाली है तो आपको दोबारा से कॉलेज अलॉट होगी कि आपका upward movement हो चुका है, यानी कि आपको ये कॉलेज आपने जो भरी है ये आपको मिल चुकी है। अगर इनमें सीट खाली रहती है तो, अगर आपने दस कॉलेजें भरी हैं और अगर आपको नब्बे नंबर की कॉलेज मिली है तो आप दोस्तों एक से और आठ तक की कॉलेजों में आप upward movement करा सकते हैं। आप दसवें नंबर की कॉलेज में upward movement नहीं करा सकते। आपको सिर्फ जो कॉलेज मिली है उससे ऊपर ऊपर की जितने भी कॉलेजें हैं उनमें ही आप upward movement करा पाएंगे, उनमें ही आप एडमिशन ले सकते हैं। तो ये बहुत ही काफ़ी यानी कि लगभग हम बात करें 99% जो है इसके चांस बहुत ही कम होते हैं, क्योंकि अगर वहाँ पे सीट खाली होती तो आपको पहले ही वो college allotment हो जाती, लेकिन बहुत ही कम चांस होता है। काफ़ी लगभग गर्ल्स जो है, गर्ल्स में ये लगभग पॉसिबल है, गर्ल्स में हो जाता है, लेकिन ट्राई करने में कुछ नहीं जाता, आप ट्राई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये होता है upward movement का सिस्टम। अब दोस्तों उसके बाद क्या होगा, आपको फिर से जो है कॉलेज अलॉट होगी। upward movement कराने के बाद आपको लगभग जो है उनतीस तारीख यानी कि उनतीस अक्टूबर को आपको जो है upward movement की कॉलेज मिली है, नहीं मिली है, चेंज हुई है, नहीं हुई है, ये जानकारी आपको मिलेगी। उसके बाद जैसे ही upward movement हो जाता है तो उसके बाद आपको फिर से वो दस्तावेज जो है आपको उस upward movement वाले कॉलेज में जमा कराने हैं, ना कि आपको जो फर्स्ट में कॉलेज अलॉट हुई थी उसमें। आपको उनतीस अक्टूबर से इकतीस अक्टूबर तक आप जो है upward movement वाले में अपना जो है रजिस्ट्रेशन करा सकते, यानी कि अपना कॉलेज में Reporting आप जो है करा पाएंगे। तो दोस्तों ये थी Counseling से लेके और रिपोर्ट तक, Reporting तक की पूरी जानकारी। फिर भी अगर आपके सामने कोई भी डाउट हो, कोई भी संशय हो तो आप बेझिझक कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। हम आपको समय समय पर जानकारी देते रहेंगे। और किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या आ रही है PTET से संबंधित, बीएड से संबंधित, bstc से संबंधित, चाहे वो दो साल का हो, चार साल का हो, हम समय समय पर जानकारी देते रहेंगे और हर वीडियो में बहुत ही सटीक जानकारी हम आपके साथ शेयर करेंगे। बिल्कुल सत्य और बिल्कुल पुख्ता सबूतों के साथ हम आप तक जानकारी पहुंचाएंगे। किसी भी टॉपिक पर अगर आपको जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, ताकि नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको उसी टॉपिक के ऊपर जानकारी उपलब्ध करा सकूं। और दोस्तों जिनके कम नंबर आ रहे हैं तो कैसे कॉलेज आप प्राप्त कर सकते हैं उसके बारे में भी हम नेक्स्ट वीडियो में जानकारी देंगे, क्योंकि वीडियो काफ़ी लेंथी हो चुका है। साथ ही दोस्तों हम आपको ये भी बता दें कि आपका कोई चांस नहीं है कि जैसे आपके दो सौ नंबर आ रहे हैं तो आपको कोई चांस नहीं आपको कॉलेज मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो इस कंडीशन में आपको कॉलेज हम दिला सकते हैं, किस तरीके से आप कॉलेज पाएंगे उसकी ट्रिक हम आपको बताएंगे, कैसे आप कॉलेजों का चुनाव करेंगे। पूरा खेल जो है कॉलेजों के चुनाव पर ही है। तो दोस्तों मिलेंगे इसी प्रकार से एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप वीडियो के नीचे दिए गए रेड सब्सक्राइब के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में बेल घंटे के निशान को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर करें। और दोस्तों जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।